नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने वाले हैं ही यानी वह जो शब्द है उसका sentence में कैसे यूज किया जाता है। वह आया, ही केम, वह आया, ही केम। वह पहले आया, ही केम फर्स्ट। वह कोशिश करता है, ही ट्राइज। कोशिश करना यानी ट्राई करना, ही ट्राइज। वह पूरी कोशिश करता है, ही ट्राइज हार्ड। यहाँ पर हार्ड का मतलब होता है वह मेहनत करता, पूरी कोशिश करता है, तो यहाँ पर हार्ड शब्द का यूज हुआ है, ही ट्राइज हार्ड। उसने खा लिया, वह खा लिया का मतलब होता है उसने खा लिया, ही एट आउट, उसने खाना खा लिया, वह खा लिया या उसने खा लिया, ही एट आउट। उसने हार मान ली, ही गिव अप। हार मानना यानी गिव अप, छोड़ देना, ही गिव अप। वह बूढ़ा हो गया, ही ग्रो ओल्ड। उसने फोन काट दिया, ही हैंग अप। फोन काटने के लिए हम बोलते हैं रख दिया, उसने फोन रख दिया, ही हैंग अप। उसने वह बनाया, ही मेड इट। वह गुस्सा हो गया, ही गॉट एंग्री। गुस्सा यानी एंग्री। वह उसकी मदद करता है, ही हेल्प्स हर, या फिर हिज भी हो सकता है, ही हेल्प्स हिज या फिर ही हेल्प्स हर। अगर स्त्रीलिंग है तो हर का यूज होगा, अगर पुल्लिंग है तो हिज का यूज होगा। उसने उसे लात मारी, ही किक्ड इट। लात मारना यानी किक मारना। उसने घर छोड़ दिया, ही लेफ्ट होम। उसने चेहरा खो दिया, ही लॉस्ट फेस। वह उससे प्यार करता है, ही लव्स हर। वह तेज दौड़ता है, ही रन्स fast. वह बीमार लगता है, ही सीम्स इल। सीम्स यानी लगना, बीमार के लिए इल का यूज होता है। वह दयालु लगता है, ही सीम्स काइंड।
वह खड़ा हो गया। He stood up. Stand up, stood up. उसने बियर पी ली। He drank beer. उसे थकान महसूस हुई। He felt tired. वह चावल उगाता है। He grows rice. उसने उसे गले से लगा लिया। He hugged her. उसने उसे मार दिया। He killed him. वह पीला दिखता है। He looks pale. वह कभी झूठ नहीं बोलता। He never lies. कभी नहीं मतलब के लिए हम नेवर शब्द का यूज करते हैं, लाइज यानी झूठ बोलना। वह अच्छी तरह से बात करता है। He talks well. वह अमीर हो गया। He became rich. उसने एक छेद खोदा, मतलब उसने एक छेद किया या छेद खोदा या होल किया या गड्ढा खोदा, एक ही शब्द है, इसी को हम बोल सकते हैं ही डग्ड अ होल। ज़मीन पर हम कोई गड्ढा खोदते हैं या दीवार पर कोई छेद करते हैं तो उसने एक छेद किया या एक छेद खोदा, छेद किया यानी छेद खोदा, तो खोदना या किया मतलब dug. He dug a hole. वह बहुत खाता है। He eats a lot. उसने मुझसे झूठ बोला। He lied to me. उसने मुझे गोली मार दी। He shot at me. Shot यानी गोली मारना। वह कार से आया था। He came by car. उसने टॉम को जाने दिया। He let Tom go. उसने मुझे जाने दिया। He made me go. वह पढ़ सकता है। He can read. वह तैर सकता है। He can swim. सकना यानी कैन. वह पढ़ नहीं सकता। He can't read. Can not का शॉर्ट फॉर्म होता है कांट। He can't read. वह गिन नहीं सकता। He can't count या फिर ही कैन नॉट काउंट. वह ऐसा नहीं कर सकता। He can not do it या फिर ही कांट do it. वह कर सकता है। He could do it. उसके पास हिम्मत है। He has guts. यहाँ पर हिम्मत के लिए गट्स यूज हुआ है।
उसके पास शराब है। He has wine. उसे जुकाम हो गया। He has a cold. उसके पास एक नौकरानी है। He has a maid. उसके पास कार है। He has a car. वह बूढ़ा है। He is old. वह बीमार है। He is sick. वह अकेला है। He is alone. वह एक लेखक है। He is a writer. वह एक अभिनेता है। He is an actor. वह मेरे अंकल है। He is my uncle. वह शक्तिशाली है। He is powerful. वह अंदर नहीं है। He is not in. वह गुस्सा दिला रहा है। He is annoying. यहाँ पर एनोइंग यानी गुस्सा दिलाना। वह मित्रवत है या फिर फ्रेंडली है। He is friendly, मतलब कोई मिलनसार है तो हम बोलते हैं यार फ्रेंडली है वह। वह बीमार नहीं है। He is not sick या फिर he is not sick. Short form he is का शॉर्ट फॉर्म he is होता। वह पढ़ाई कर रहा है। He is studying या फिर he is studying. वह बहुत व्यस्त है। व्यस्त यानी busy. He is too busy. He is too busy. वह बहुत बीमार है। He is very ill. He is very ill. वह व्यस्त था। He was busy. वह भाग्यशाली था। He was lucky. Lucky यानी भाग्यशाली। वह चिल्ला रहा था। He was crying. चिल्लाना यानी क्राई। वह अंधा है। He was blind. वह पागल हो गया। He went crazy. वह झूठ नहीं बोलता। He doesn't lie. He does not lie ऐसा भी बोल सकते हैं। डज को अलग अलग कर दिया और एक साथ कर दिया तो डजेंट और अलग अलग डज not, दोनों में से आप कोई भी यूज कर सकते हैं। वह भागता नहीं है। He does not run या he doesn't run. वह आएगा। He will come. वह चल पड़ेगा। He will walk. यहाँ वह है। Here he is. यह उसका है। This is his. वह आ गया है। Here he comes. उसकी क्या उम्र है? How old is he. क्या वो घर पर है? Is he at home. क्या वह सही है? Is he correct. वह कौन है? Who is he.
क्या वह व्यस्त है? Is he busy? क्या वह सही है? Is he right? उसको पकड़ो, कैच हिम। उसका पीछा करो, फॉलो हिम। मैं उसे जानता हूँ, I know him. मैं उससे मिला, I met him. उसे बुला लाया, I called him. उसे समय दें, गिव हिम टाइम। उसे अंदर लाओ, ब्रिंग हिम इन। उसने उसे मारा, she hit him. उसे देखो, लुक एट हिम। उसे अंदर आने दें, लेट हिम इन। उसे करने दो, लेट हिम डू इट। चलो उससे पूछते हैं, लेट्स आस्क हिम। मैंने उसे जाने दिया, I let him go. मैं उससे पूछूंगा, I will ask him. क्या मैं उसे जानता हूँ? Do I know him? उसे किसने पाया? Who found him? मैंने उसे जाने दिया, I made him go. उसे चोट मत करो, उसे मत मारो, डोंट हर्ट हिम। यह उसे दे दो, गिव इट टू हिम। अभी हमने आपको बताया ही का प्रयोग और हिम का प्रयोग कैसे किया जाता है। हमें उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। हमारे वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, और देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। थैंक यू, धन्यवाद।